देश भर में 2024 के चुनाफ के वक्त जुस तरह का माहोल देखने को मिल रहा है उससे पता चल चुका है कि किस तरीके से देश में प्रधान मंत्री से लेकर मंत्री सांसत और विधायक के बोल बिग रहे हुए एक बार प्रधानमंत्री मोधी का इस बात को लेकर जिक्र किया जा चुका है लेकिन अब केंद्री ग्रेमंत्री अमिश्चा का भी इसमें नाम शामिल हो गया है केंद्री ग्रेमंत्री अमिश्चा गुरुवार को मधिपरदेश पोचे अमिश्या ने गुरुवार को राजगर लोकसभा सीट पर बीजेपी प्रतियाशी रोडमन लागर को समर्थन में जनसभा को संबोधित किया इस दोरान कॉंग्रेस और कॉंग्रेस प्रतियाशी दिगवजी सिंग पर जम कर हमला बोला और हमला बोलते हुए अमिश्या कुछ ऐसा बोल गए जिसकी बाद अब वो चर्चा का विश्य बन गया है दरसल केंद्री गुरिवंति अमिश्या ने कहा कि आशिक का जनाजा है जरा धूम से निकले सम्मान जैसी लीट से हराकर उनकी विदाई करना उन्हें घर पर बिठाने का काम राजगर वाले करें उन्हेंने कहा कि दिग्गी राजा की सला से अपने घोशना पत्र में कहा है कि कॉंग्रेस सरकार आएगी तो मुस्लिम पर्सनल लो लाएंगे इनके सरकार तो आनी नहीं मगर मैं फिर भी आपसे पूछता हूँ कि क्या शरिया कानून से देश चलना चाहिए ये कॉंग्रेस पार्टी पर्सनल लो की बात करके पिछले दर्वाजे से देश में शरिया कानून लाने की बात करती है इसके बाद अमिश्रा ने कहा कि दिग्वुजे सिंग ने भगवा आतंगवाद शब्द कहा था ये पाकिस्तानी आतंगवादी हाफिस सहीद को कहकर बुलाते हैं जाकी नाईक को गले लगाते हैं अफजल गुरू की फासी का विरोध करते हैं और PFI पर बैन का भी विरोध करते हैं ये बहुत बार आये और बहुत बार गए अब समय आ गया है इनको पर्मनेंट विदाई देने का राजनीती से दिगविजे सिंग की पर्मनेंट विदाई राजगर वालों को करनी चाहिए अमिशा ने जिस तरीके से कॉंग्रेस पर जमकर हमला बोला अब उनके ये अपशब्द उनके विवाद का कारण मन गए अमिशा के इस बयान की खूब जोरों से चर्चा की जारे साथ ही अब इस बात का जिक्र होने लगा है कि क्या भाजपा वालों के शब्द इस तरह के होने चाहिए जाते जाते देखें विडियो और उसकी बात और कॉमेंट बॉक्स में बताएं कि आप इस पर क्या सोचते हैं तो बताओ राजगड़वालो रोडमल जी को दीख विजय को हराने की सान जितनी लीड से मैंने कहा ध्यान से याद रखना भई आसिक का जनाजा है बड़ा आदमी है जरा धुम दाम से निकालना उनकी सान जैसी लीड से हराना समझ में आ रहा है आ रहा है घट चुनाव से बड़ी लीड से रोडमल जी को जिताओगे मुदीघी लेगे